नमस्कार दोस्तो आज हमारे चैनल में बहुत ही खास इंसान हमारे साथ है मिस्टर सुदीर मिस्रा ये आज हमारे साथ बहुत ही खास इंसान हमारे साथ जुड़े हुए है जो कि ये 2004 से आउन कर रहे हैं लॉंचिंग मॉडल इनके पास है नमबर है जे 05 जे 5 6 4 6 आप इतनी बुलेरो इतनी पुरानी बुलेरो आप लॉंचिंग मॉडल बहुत पहले से आप यूस कर रहे है तो आपका इतने साल तक वह एक्सपेरियस कैसा रहा आप थोड़ा बुलेरो के साथ मैं रखी सुपर दी है जो पहले 2005 में लॉच वह ती उसके साथ काफी अच्छा रहा और वो गाड़े लेने के बाद में जो हमारे फैमिली और काफी हमारे रोज मरा के जिन्दगी के लिए काफी उसने बहुत सपोर्ट किया, बहुत हेल्प किया, हमारी काफी सहायता किया, आर्थिक इस्तिती को काफी सुधार आया और मैं ये पूजना चाहता हूँ, आज 15 साल से ज़्यादा हो गए आपकी ये गाड़ी पे, तो आज आप इसे बेचना चाहते हैं, तो इसके बाद आप कुछ सोच रहे हैं कि नेक्स्ट आप महेंदरा की गाड़ी ही लाए, या फिर कुछ और ले हैं देखे, इसके बेचने के बाद तो मैंने आभी तक फिलाल कुछ ऐसा सोचा नहीं है, लेकिन मैं क्या लूँगा, वो तो डिपेंड करता है कि अगर बेचने के बाद में कोई अच्छी गाड़ी मिल जाए, तो मैं जरूर लूँगा क्या आप महंदरा की ही गाड़ी दुबारा लेना चाहेंगे? तो काफी अच्छी है मैंने सुचा है तो हमारे साब से वो और सही है तो अप इस गाड़ी को बेचना क्यों चाहते है आप देखिया इस गाड़ी को मैं बेचना इसलिए चाहता हूं ताकि मेरी थोड़ी financial कजिए इस condition ठीक नहीं है तो आप इसके बदले Tempo ही क्यों सोचे क्यों कि टेमपू इसलिए है कि लो बजट की गाड़ी है और रोज कमाने खाने के लिए वो बेटर ओप्सन है आप तो नेक्स्ट गाड़ी आप बुलेरोही खरीच सकते हैं नेक्स्ट फुलेरों ही खरी सकता हूं लेकर मैं उसे अफ़र्ड नहीं कर सकता ना उसकी अभी रेट काफी ज़्यादा है तो इस्टोल्मेंट भी भरना पड़ेगा बहुत मिस्किले बहुत परिसानिया है तो आप कुछ आनन्द महिंद्रा से कुछ कहना चाहते हैं जी आनन् 2004 में यह गाड़ी आपको कितनी के पड़ी थी यह 2004 की मुझे 64 एक मतलब इस्टोल्मेंट विलाके पास लाग के पड़ गए थी अच्छा आज की डेट में यह 10-11 लाग की पड़ती है जी आपके फाइनेंसियल कंडिशन भी खराब है तो आप यह दुबारा लेना नहीं ले आफोर्ड नहीं कर पाएंगे आपके कहना यही है चलिए आपको बहुत सारी सुपकामना है हम उमीद करते हैं कि आपकी फाइनेंसियल कंडिशन ठीक हो जाए धन्यवाद थैंक्यू